क्या आर्थराइटिस या गठिया बाई के पेशेंट्स खट्टी चीज़ यूज़ कर सकते हैं? क्या वो अचार, नींबू, संतरा अपनी डाइट में रेगुलर ले सकते हैं? क्या इन चीज़ों से उनका गठिया बढ़ तो नहीं जाएगा? ये ऐसा सवाल है जो हमारे आर्थराइटिस पेशेंट्स को काफ़ी परेशान करता है। वो उनका एक यूनिवर्सल क्वेश्चन है। वो जनरली इस मिथ में रहते हैं कि इन चीज़ों से ये आपका आर्थराइटिस बढ़ सकता है। सो, हमारे इंडिया में ये आम धारणा है कि खट्टी चीज़ें आपके जॉइंट्स को, आपके गठिया को बढ़ाते हैं। आ, लोग हमें, पेशेंट्स हमें ये बताते हैं कि उनकी फैमिली मेम्बर्स ने, उनके लोकल डॉक्टर्स ने, उनके रिश्तेदारों ने, होम्योपैथी डॉक्टर ने, एलोपैथी डॉक्टरों ने उनको ये बताया है कि खट्टी चीज़ें आर्थराइटिस पेशेंट्स को नहीं खानी चाहिए या आपके आर्थराइटिस को बढ़ाती हैं। देखिए, ये एक आ, हम इसको गलतफहमी या मिथ बोल सकते हैं। साइंस के पास अभी तक ऐसा कोई प्रूफ नहीं है कि खट्टी चीज़ों से, नींबू से, अचार से, संतरे से आपको आर्थराइटिस बढ़ सकता है। हमारे बहुत सारे पेशेंट्स खट्टी चीज़ें रेगुलर खाते हैं, संतरा रेगुलर खाते हैं बिना कोई दिक्कत के। बल्कि मैं तो ये बताना चाहूँगा कि जो खट्टी चीज़ें होती हैं उसमें एक एसेंशियल विटामिन जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे हेल्थ के लिए, vitamin C. सभी आप जानते हैं vitamin C एक एसेंशियल विटामिन है जो सिर्फ खट्टी चीज़ों में ही पाया जाता है। ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, ये हमारी इम्यूनिटी के लिए एक एसेंशियल विटामिन है। कोरोना काल में तो सभी लोगों ने इसका सेवन रेगुलर तौर पे किया है। जिसको कोरोना हो जाता है उसको तो हाई डोज vitamin C दिया जाता है। इससे आपकी स्किन भी अच्छी रहती है, हेल्दी रहती है, आपके बाल अच्छे रहते हैं, आपकी वूंड हीलिंग बढ़ जाती है, यानी अगर आपको कोई चोट लगे तो वो जल्दी हील करेगी। सो ये एक तरह का महत्वपूर्ण विटामिन है जो जिसकी कमी से आपको एक ख़तरनाक बीमारी जिसको हम पेलेग्रा बोलते हैं वो हो सकती है। सो मैं ये बताना चाहूँगा कि आप बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं डरें। Vitamin C रिच फूड यानी खट्टी चीज़ें लेने से आपका गठिया नहीं बढ़ता है। कुछ लोगों को खट्टी चीज़ों से एक जॉइंट पेन्स हो सकते हैं, बट वो कुछ लोग ही हैं, ज़्यादातर लोगों को ऐसा कुछ भी नहीं है। ये आपके मन की सोच है। सो आप खट्टी चीज़ें जितना भी एक नॉर्मल व्यक्ति को खाना चाहिए खा सकते हैं और अपने आर्थराइटिस को भी कंट्रोल में रख सकते हैं। Thank you.